हेलो एवरीवन, आप सभी का Cheezy Code में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Dagger और Room Database के बारे में बात करेंगे। देखेंगे कि Dagger के थ्रू हम लोग Room Database को कैसे एक्सेस करते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा लेक्चर। तो यहाँ पे हम लोग MVVM pattern का यूज़ करेंगे। तो लास्ट वीडियो में हमने Retrofit के साथ इंप्लीमेंटेशन देखा था कि किस तरीके से हम लोग Retrofit को इंप्लीमेंट करते हैं विद Dagger। इस वीडियो में हम लोग Room Database को इंटीग्रेट करेंगे सेम प्रोजेक्ट के अंदर। तो कुछ इस तरीके से हमारा स्ट्रक्चर हो जाएगा। यहाँ पे हमारे पास Room Database भी आ जाएगा। अब रेपोजिटरी जो होगी वो इन दोनों से डेटा एक्सेस करेगी। तो जनरली हम लोग इस तरीके से इंप्लीमेंट करते हैं कि अगर हमारी ऑफलाइन होती है application तो हम लोग Room Database का यूज़ करते हैं, और अगर ऑनलाइन होती है तो हम लोग नेटवर्क एपीआई का यूज़ करते हैं, मतलब Retrofit के थ्रू उसको एक्सेस करते हैं। तो ये स्ट्रक्चर हम लोग फॉलो करते हैं जनरली। तो इसको इंप्लीमेंट करते हैं, देखते हैं क्या क्या चीज़ें चाहिए हमें। तो ये हमारा सेम प्रोजेक्ट है जो हमने लास्ट वीडियो में क्रिएट किया था। तो अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ मेक श्योर करें कि पहले वो वाला वीडियो देखें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब यहाँ पे हमें Room Database को इंटीग्रेट करना है। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने अपनी डिपेंडेंसीज ऐड कर दी हैं, जो भी Room के लिए रिक्वायर्ड डिपेंडेंसीज थी वो ऐड कर दी हैं। तो Room Database के लिए हमें तीन चीज़ें चाहिए होती हैं। सबसे पहले हमें entities चाहिए होती हैं कि हमारे टेबल्स क्या होंगे। जो हमारे Database के अंदर टेबल्स होने वाले हैं वो टेबल्स जो है हम entities के थ्रू डिफाइन करते हैं। उसके बाद हमें DAO डिफाइन करना होता है, डेटा एक्सेस ऑब्जेक्ट्स। तो इन टेबल्स के अंदर जो हमारे पास डेटा होता है उसको एक्सेस करने के लिए हम लोग DAO डिफाइन करते हैं। तो ये हमारा एक इंटरफेस होता है, वहाँ पे हम लोग सिर्फ अपनी डेफिनेशंस देते हैं, उसकी सारी इंप्लीमेंटेशन हमें Room प्रोवाइड करता है। और उसके बाद हम लोग अपना Database का ऑब्जेक्ट बनाते हैं। तो ये तीन स्टेप्स हम लोग फॉलो करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग प्रोडक्ट को स्टोर करने वाले हैं अपने Database के अंदर। तो यहाँ पे मैं इसको एंटिटी डिक्लेयर कर देता हूँ। तो इस तरीके से हम लोग इसको एंटिटी डिफाइन करेंगे और इसके अंदर हमें एक प्राइमरी की भी बनानी होगी। तो यहाँ पे मैं इसको प्राइमरी की बना देता हूँ और इस पर ऑटो जनरेट फॉल्स कर देते हैं, क्योंकि ये डेटा हमें एपीआई से मिलेगा और वहाँ से जो प्रोडक्ट्स आ रहे हैं उनके अंदर हमारे पास यूनिक आईडी है, इसलिए यहाँ पे मैंने इसको प्राइमरी की मार्क कर दिया है। तो इस तरीके से ये हमारी एंटिटी रेडी हो चुकी है। तो इसके अंदर एक और पैकेज बनाते हैं कि हमारा जो डीबी से रिलेटेड कोड है उसको यहाँ पे स्टोर करेंगे। तो इसको नाम देता हूँ डीबी और इसके अंदर अपना DAO बनाते हैं और इसे नाम देते हैं फेकर DAO, और ये हमारा एक इंटरफेस होगा। सिंपली हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इस पर एक एनोटेशन लगा देंगे DAO की। अब हमारे टेबल्स के साथ जो भी ऑपरेशन परफॉर्म करने होते हैं उसके लिए यहाँ पे हम लोग मेथड डिक्लेयर करते हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ मेथड डिक्लेयर करता हूँ, ऐड प्रोडक्ट्स। तो ये हमारे प्रोडक्ट्स लेगा, जो भी हमारे पास एपीआई से प्रोडक्ट्स आएंगे उसको हम लोग Database में स्टोर करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट सेंड करूँगा इसे, और इसमें मैं एक एनोटेशन लगाता हूँ इंसर्ट की। तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे ही हमारे पास एपीआई से डेटा आएगा उसको पहले Database में स्टोर करेंगे, उसके बाद यूआई पे भेजेंगे। तो इसलिए यहाँ पे मैंने एक इंसर्ट की एनोटेशन लगाई है कि वो क्या करेगी, जैसे ही मैं इसको लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट्स भेजूंगा तो वो हमारे Database में स्टोर कर देगी। तो इसके लिए जो भी सीक्वल क्वेरी रिक्वायर्ड होगी वो हमारे लिए Room Database जनरेट करेगा, हमें खुद से जनरेट करने की नीड नहीं है। अब Database से रिलेटेड जितने भी काम होते हैं उनको हम लोग बैकग्राउंड थ्रेड पे एग्जीक्यूट करते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको सस्पेंड मार्क कर देता हूँ। तो इस तरीके से हमारा ये फंक्शन काम करेगा। सिमिलरली इसके अंदर एक और फंक्शन डिफाइन करते हैं गेट प्रोडक्ट्स के नाम से। तो ये हमारे को रिटर्न करेगा प्रोडक्ट्स की लिस्ट।
और इसको हम लोग एनोटेट करेंगे एट द रेट क्वेरी से, और यहाँ पे मैं क्वेरी लिख देता हूँ अपनी सेलेक्ट स्टार फ्रॉम हमारे टेबल का नाम। तो हमारे टेबल का नाम है प्रोडक्ट। तो ये हमने एक एंटिटी डिफाइन करी थी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारी एंटिटी है जो कि हमारा एक टेबल होगी। तो सिंपल कॉन्सेप्ट है, ये जो एंटिटी है हमारी, ये हमारा एक टेबल है और इस टेबल से डेटा एक्सेस करने के लिए हमने ये DAO डिफाइन किया है। तो ये वाला जो फंक्शन है ये हमारे टेबल में डेटा को स्टोर करेगा और हमारा ये वाला जो फंक्शन है इस टेबल से डेटा को एक्सेस करेगा। तो ये हमारा DAO रेडी हो चुका है। तो अपने नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें Database को क्रिएट करना है जो कि हमारा Room Database है। तो उसके लिए यहाँ पे मैं एक नई क्लास डिफाइन करता हूँ और इसे नाम देते हैं फेकर डीबी। अब ये वाली जो क्लास होगी हमारी एक एब्स्ट्रैक्ट क्लास होगी और इसको मैं यहाँ पे इनहेरिट करूँगा Room Database से, और इस पर हम लोग एक एनोटेशन लगाते हैं Database की। अब इसके अंदर हमें entities डिफाइन करनी होती हैं कि इसके अंदर कौन कौन से टेबल्स हम लोग ऐड करने वाले हैं। तो entities जो होती हैं हमारे टेबल्स होते हैं और Database में हमें बताना पड़ेगा कि इस Database के अंदर हमारे पास ये सारी entities हैं, मतलब ये सारे टेबल्स हैं। तो इस तरीके से हम लोग डिफाइन करेंगे। यहाँ पे मैं प्रोडक्ट वाली क्लास को ऐड कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे हम लोग एक वर्जन पास करते हैं, तो यहाँ पे मैं इसको वन पास कर देता हूँ। अब इसके अंदर एक फंक्शन डिफाइन करते हैं जो कि हमारा एक एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन होगा और वो हमें एक DAO रिटर्न करेगा। तो हमारा DAO है गेट फेकर DAO और इस फंक्शन का जो रिटर्न टाइप होगा वो होगा हमारा फेकर DAO. तो इस तरीके से हमारी Database वाली क्लास है वो रेडी हो चुकी है। अब जनरली हम लोग क्या करते हैं, इसके लिए हम लोग एक कंपेनियन ऑब्जेक्ट बनाते हैं जो हमारे लिए सिंगलटन इंप्लीमेंट करता है। अब यहाँ पे हम लोग डैगर का यूज़ कर रहे हैं, तो डैगर हमें वो सिंगलटन प्रोवाइड करेगा। मतलब अपनी application के अंदर Room Database का सिर्फ एक ही ऑब्जेक्ट रखेंगे तो उसको हम लोग वहाँ पे सिंगलटन मार्क कर देंगे। तो आगे देखते हैं कि डैगर के थ्रू इसको सिंगलटन कैसे बनाएंगे और इसको कैसे एक्सेस करेंगे। अब Room Database का जो instance होता है वो भी हमें एक बिल्डर पैटर्न के थ्रू मिलता है। तो यहाँ पे मुझे एक मॉड्यूल क्रिएट करना होगा, तो यहाँ पे मैं एक नया मॉड्यूल क्रिएट करता हूँ और इसे नाम देते हैं Database मॉड्यूल और इसको यहाँ पे एनोटेट करेंगे एट द रेट मॉड्यूल से और इसके अंदर एक फंक्शन डिफाइन करते हैं प्रोवाइड फेकर डीबी, जो मुझे रिटर्न करेगा फेकर डीबी की इंप्लीमेंटेशन। और इस फंक्शन के अंदर हम लोग अपना Room Database का ऑब्जेक्ट बनाएंगे। तो इस तरीके से हम लोग अपने Room Database का ऑब्जेक्ट बनाते हैं, रूम डॉट Database बिल्डर। अब इस Room Database को बिल्ड करने के लिए हमें एक कॉन्टेक्स्ट का ऑब्जेक्ट चाहिए। तो जनरली ये हमारा एक application context होता है, तो देखते हैं उसको कैसे एक्सेस करेंगे। तो अभी के लिए यहाँ पे मैं कॉन्टेक्स्ट लिख देता हूँ और हमारी क्लास का नाम है faker D B colon colon class dot Java और यहाँ पे मुझे अपने Database का नाम पास करना होगा, तो यहाँ पे मैं नाम देता हूँ फेकर डी बी और आखिरी में हम लोग इसका बिल्ड मेथड कॉल कर देंगे। तो इस तरीके से हम लोग अपने Room Database का instance क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे मुझे कुछ और एनोटेशंस भी लगानी होंगी, तो यहाँ पे मैं एट द रेट प्रोवाइड्स का यूज़ करूँगा और मुझे इसे सिंगलटन भी बनाना है, तो यहाँ पे मैं इसको सिंगलटन मार्क कर देता हूँ। अब यहाँ पे भी मैंने सिंगलटन का इसलिए यूज़ किया है क्योंकि हमारा application वाइड होने वाला है। तो जितने भी हमारे application वाइड सिंगलटन्स होते हैं उनको हम लोग सिंगलटन से मार्क करते हैं, इसलिए यहाँ पे मैंने इस वाली एनोटेशन का यूज़ किया है। तो अब बात आती है कि मुझे यहाँ पे application context कैसे मिलेगा, मतलब ये जो कॉन्टेक्स्ट वाला वेरिएबल है ये कैसे मिलेगा। तो हमने देखा था कि हम लोग डैगर में जब भी हमें रन टाइम पे कोई वैल्यूज़ प्रोवाइड करनी होती है तो वहाँ पे हम लोग फैक्ट्रीज़ का यूज़ करते हैं। अब ये वाली जो वैल्यू है हमारी, ये रन टाइम वाली वैल्यू क्यों है? क्योंकि जैसे ही आपकी application रन होगी तभी आपको application context मिलेगा। मतलब जैसे ही मैं application को रन करूँगा तो मेरे को application context मिलेगा और वो वैल्यू मुझे चाहिए होगी इस Room Database को बिल्ड करने के लिए।
तो यहाँ पे भी हम लोग क्या करेंगे, एक फैक्ट्री डिफाइन करेंगे। तो मैं अपने एप्लीकेशन कंपोनेंट के अंदर जाता हूँ और इसके अंदर एक फैक्ट्री डिफाइन करते हैं। तो यहाँ पे मैं एक इंटरफेस डिफाइन करता हूँ फैक्ट्री के नाम से और इसको हम लोग यहाँ पे एनोटेट करेंगे कंपोनेंट डॉट फैक्ट्री और इसके अंदर हमारे पास एक क्रिएट मेथड होगा। तो यहाँ पे हम लोग बाइंड्स इंस्टेंस एनोटेशन का यूज़ करेंगे और यहाँ पे मैं अपना कॉन्टेक्स्ट पास करूँगा और इस फंक्शन का जो रिटर्न टाइप होगा वो होगा हमारा एप्लीकेशन कंपोनेंट। तो इस तरीके से हम लोग एक फैक्ट्री डिफाइन करते हैं। फैक्ट्री का काम क्या होता है, ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट करना। तो ये हमारे लिए कौन सा ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रही है, ये हमारे लिए एप्लीकेशन कंपोनेंट को क्रिएट कर रही है। तो जैसे हमारी एप्लीकेशन रन होगी तो हमें ये कॉन्टेक्स्ट मिलेगा जो कि हमारा एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट है और उसको मैं इस कंपोनेंट के साथ बाइंड कर दूंगा। तो इस तरीके से जो हमारा एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट होगा वो हमें इस कंपोनेंट के अंदर अवेलेबल होगा। मतलब यहाँ पे मैं अपने कंपोनेंट के अंदर इस कॉन्टेक्स्ट को बाइंड कर रहा हूँ, जिससे डैगर को जब भी कॉन्टेक्स्ट की ज़रूरत हो तो वो डायरेक्टली यूज़ कर पाए। तो मैं वापस अपने मॉड्यूल पे जाता हूँ और यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट करूँगा कि इसको कॉन्टेक्स्ट का पता होगा। तो इस तरीके से हमने ये पैरामीटर डिफाइन कर दिया। तो डैगर जैसे ही इस फंक्शन को कॉल करेगा तो वो चेक करेगा क्या उसके पास कॉन्टेक्स्ट का ऑब्जेक्ट है, मतलब ये हमारी रन टाइम वैल्यू है, क्या उसके पास कॉन्टेक्स्ट वाला ऑब्जेक्ट है। उसने कहा हाँ, तुमने फैक्ट्री में मुझे पास किया है, तुमने ये इस कॉन्टेक्स्ट को बाइंड करा है इस कंपोनेंट के साथ, मतलब इस कंपोनेंट के अंदर हमारे पास कॉन्टेक्स्ट वाला ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पे जब उसको ज़रूरत पड़ेगी तो उस कॉन्टेक्स्ट को यूज़ कर लेगा और उसके बेसिस पे हमें वो Room Database का इंस्टेंस बना के देगा। तो I hope आपको ये क्लियर हो रहा होगा कि किस तरीके से हमने यहाँ पे फैक्ट्री का यूज़ किया है। तो अपनी एप्लीकेशन क्लास पे जाते हैं और इसको एक बार बिल्ड कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारे पास एरर आ जाएगी क्योंकि हमारे पास ये बिल्डर डॉट बिल्ड वाला मेथड नहीं होगा। अब हमारे पास फैक्ट्री है जिसमें हमें रन टाइम पे कॉन्टेक्स्ट पास करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेम एरर आ रही है कि हमारे पास बिल्डर नहीं है। तो इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पे हमारे पास फैक्ट्री होगी और इसके अंदर हमारे पास क्रिएट मेथड होगा जिसमें मुझे एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट पास करना है। तो यहाँ पे मैं दिस पास कर दूंगा। तो दिस मतलब एप्लीकेशन, और ये जो हमारी एप्लीकेशन क्लास होती है वो एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट से इनहेरिट करती है। तो अगर मैं इसके अंदर जाता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कॉन्टेक्स्ट रैपर से इनहेरिट करती है, और अगर इसके अंदर भी जाते हैं तो ये हमारी कॉन्टेक्स्ट से इनहेरिट करती है। तो इस तरीके से हमें ये कॉन्टेक्स्ट का ऑब्जेक्ट मिलेगा जिसके थ्रू हमें Room Database का इंस्टेंस मिलेगा। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो दोबारा बिल्ड करते हैं इसको। अब इस कंपोनेंट के अंदर हमें अपने Database का मॉड्यूल भी ऐड करना होगा, तो इसके अंदर मैं इसको ऐड कर देता हूँ। तो Room Database से रिलेटेड जितना भी सेटअप था वो डन हो चुका है। तो देखते हैं इसको कैसे यूज़ करेंगे। तो अपनी रेपोजिटरी वाली क्लास पे जाते हैं। अब रेपोजिटरी जो है हमारी वो हमारी Database को भी एक्सेस करती है और हमारे Retrofit को भी एक्सेस करती है। तो यहाँ पे मैं एक और वेरिएबल डिफाइन करूँगा, प्राइवेट वैल फेकर डीबी। तो इस तरीके से मैंने एक प्रॉपर्टी डिफाइन कर दी है यहाँ पे फेकर डीबी की। तो जैसे हमारी रेपोजिटरी क्रिएट होगी और यहाँ पे हम लोग डैगर का यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पे हमने एट द रेट इंजेक्ट का यूज़ किया है, तो डैगर हमें ये दोनों ऑब्जेक्ट्स प्रोवाइड करेगा। वो चेक करेगा क्या वो फेकर एपीआई का ऑब्जेक्ट बना सकता है, तो उसने कहा हाँ मैं ऑब्जेक्ट बना सकता हूँ। उसके बाद वो चेक करेगा क्या वो फेकर डीबी का ऑब्जेक्ट बना सकता है, तो उसने कहा हाँ फेकर डीबी का ऑब्जेक्ट बनाने के लिए मेरे पास एक मॉड्यूल है तो मैं उसका यूज़ कर सकता हूँ। तो इस फंक्शन का यूज़ करके वो हमें फेकर डीबी का ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा और इसी का हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे, जैसे हमारे पास एपीआई से डेटा आ जाएगा तो उसको पहले हम लोग Database में स्टोर कराएंगे और उसके बाद अपनी यूआई पे भेजेंगे। तो यहाँ पे मैं कॉल करूँगा फेकर डीबी dot faker DAO, और इसके अंदर ही हमारे पास मेथड है ऐड प्रोडक्ट्स का। तो यहाँ पे मैं इसको पास कर दूंगा रिजल्ट डॉट बॉडी। तो इस तरीके से हम लोग रेपोजिटरी में इस Database का यूज़ करेंगे। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा कि मैंने क्या क्या स्टेप्स फॉलो किए हैं। तो आखिरी में इसको समराइज़ करेंगे। तो एक बार इसको रन करके देखते हैं कि क्या आउटपुट आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी ऐप जो वो सक्सेसफुली रन हो चुकी है। तो अपना Database भी चेक करते हैं क्या Database में हमारे पास कुछ एंट्रीज हुई हैं कि नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे लिए एक डीबी क्रिएट हो चुका है और उसके अंदर ये हमारे पास प्रोडक्ट टेबल है और जितने भी हमारे ये प्रोडक्ट्स हैं वो इस Database के अंदर एंटर हो चुके हैं। तो इस तरीके से हम लोग Room Database को एक्सेस करते हैं Dagger की मदद से। तो अब बात करते हैं कि ये singleton है या नहीं, तो उसके लिए भी चेक करते हैं। तो मैं अपनी मेन एक्टिविटी वाली क्लास पे जाता हूँ। तो ये सिर्फ टेस्टिंग वाला कोड है, यहाँ पे हम लोग जस्ट चेक कर रहे हैं कि जो हमारा Room Database है वो सिर्फ एक ही बार बना है या नहीं। तो यहाँ पे मैं एक लेट इनिट वायर बनाता हूँ और इसे नाम देते हैं फेकर डी बी वन, और इसको मैं यहाँ पे इंजेक्ट करवाऊँगा और इसी को कॉपी कर लेते हैं यहाँ पे और इसको नाम देते हैं फेकर डी बी टू। और यहाँ पे मैं ब्रेक पॉइंट लगा देता हूँ और इसको डीबग करते हैं एक बारी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ब्रेक पॉइंट हिट हो चुका है। और अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों जो ऑब्जेक्ट्स हैं हमारे, ये दोनों सेम ऑब्जेक्ट्स हैं, मतलब इन दोनों का जो हैश कोड है वो सेम है। तो एक बार इसको समराइज़ कर लेते हैं कि यहाँ पे मैंने क्या-क्या चेंजेस किए हैं। तो Room Database को इंप्लीमेंट करने के लिए हमें तीन चीज़ें चाहिए। सबसे पहले हमें एंटिटी चाहिए, तो यहाँ पे मैंने एक एंटिटी डिफाइन करी। ये जो एंटिटी होती है हमारा टेबल होती है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक DAO डिफाइन किया, जो भी हमारे को टेबल से डेटा चाहिए होगा वो हम इस DAO के थ्रू एक्सेस करेंगे। उसके बाद मैंने अपना Database बिल्ड किया, तो ये हमारी Database वाली क्लास है। इसको यहाँ पे मैंने बता दिया कि तेरे पास ये ये टेबल्स हैं और तेरा वर्जन ये है, और इसके अंदर अपना एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन डिफाइन कर दिया अपने DAO के लिए। तो ये सारी इंप्लीमेंटेशन जो है वो हमें Room प्रोवाइड करेगा। अब Database का जो ऑब्जेक्ट है वो हमारे को बिल्डर पैटर्न के थ्रू मिलता है, तो उसके लिए यहाँ पे मैंने एक मॉड्यूल क्रिएट किया और ये मुझे Database का ऑब्जेक्ट देगा। अब Database के लिए मुझे कॉन्टेक्स्ट चाहिए, मतलब ये जो हमारा application context है वो चाहिए मुझे। तो इसके लिए मैंने क्या किया, अपने कंपोनेंट के अंदर फैक्ट्री डिफाइन कर दी, क्योंकि जब भी मुझे रन टाइम पे कोई वैल्यूज़ प्रोवाइड करनी होती हैं तो वहाँ पे हम लोग फैक्ट्री डिफाइन करते हैं। तो यहाँ पे मैंने फैक्ट्री डिफाइन करी, तो जो भी मुझे इंस्टेंसेस बाइंड करने होंगे, जो भी मुझे रन टाइम पे वैल्यूज़ बाइंड करनी होंगी, उसमें मैं ये बाइंड्स इंस्टेंस एनोटेशन का यूज़ करूँगा। और ये जो फैक्ट्री है ये मुझे कंपोनेंट रिटर्न करेगी। तो इस तरीके से हमने ये फैक्ट्री डिफाइन करी और अपनी application क्लास में इस तरीके से इस फैक्ट्री को यूज़ किया। और ये जो हमारी रेपोजिटरी वाली क्लास है इसमें मैंने इस फेकर डीबी को यूज़ किया है, जिसके थ्रू हम लोग अपने Database में वैल्यू स्टोर कर रहे हैं। तो ये स्टेप्स हमने फॉलो किए हैं। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा कि कैसे चल रही है ये साइकिल। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें। अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। यार आप लोग वीडियो देख जाते हो, सब्सक्राइब नहीं करते हो। कोशिश रहती है मेरी क्वालिटी कंटेंट प्रोड्यूस करने की, तो मोटिवेट करो, थोड़े नंबर्स बढ़ाओ। Thank you for watching. आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।
ये लैंग्वेज भी सीख लो, वो लैंग्वेज भी सीख लो, जीवन एक रेस है, ऊपर चढ़ना सीख लो, हो जाए जब सब कुछ कुट कुट मरना सीख लो, उठा के बस्ता नाप के रास्ता, हर कोई चला है आईटी में, IT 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 में, IT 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 IT.